Welcome to daily fact. आज हम डिस्कस करेंगे revision plan for H S prelims 2024। ये प्लान जो हम आज प्रिपेयर करेंगे ये सिर्फ 10 डेज के लिए है, यानी कि अभी सिर्फ 10 दिन बचे हैं एग्जाम के लिए। तो प्रीलिम्स के लिए जो है वो क्विक रिवीजन में हम जो है वो ये प्लान को जो है वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि किस तरह से जो है वो last ten Days में जो है वो पढ़ा जा सकता है। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हो तो आप हमारे इनिशिएटिव को Subscribe कर सकते हैं, साथ में शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमें इन्वेस्ट करना है टाइम पॉलिटी के ऊपर। इंडियन पॉलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पॉलिटी इजी आती है और क्वेश्चन सही भी हो जाते हैं, तो इसलिए जहां जिस सेक्शन से हमारे क्वेश्चन सही हो रहे हैं हमें उस पर जो है वो ज़्यादा फोकस करना चाहिए। और दो दिन जो है वो हम यहाँ पर जो है वो इंडियन पॉलिटी के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें साथ में गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स और गवर्नमेंट स्कीम्स, क्योंकि ये दोनों पार्ट जो है वो स्टैटिक करंट में है, ये पूछा ही जाता है हर एग्जाम में कि गवर्नमेंट की स्कीम्स, स्कीम्स में भी हम फोकस करते हैं वुमेन के ऊपर, चिल्ड्रन के ऊपर, एमएसएमई या फिर सोशल और वेलफेयर वाली स्कीम्स है, इन पर जो है वो फोकस करें। ये स्टैटिक करंट का पार्ट रहते हैं और एग्जाम में आता ही आता है। Then उसके बाद फोकस करेंगे हम दूसरे सब्जेक्ट पर, that is Indian geography. और इंडियन ज्योग्राफी में हम यहाँ पर जो है मैप सेक्शन को अब इंक्लूड करेंगे। अब हमें ऐसा नहीं करना है कि हम दोबारा से एनसीईआरटी उठाकर जो है वो पढ़ने लग जाएंगे। अब हम मैप बेस्ड स्टडी करेंगे, लाइक रिवर्स का मैप हो गया, माउंटेन्स हो गया, और ये सभी जो है वो हमने कवर भी किया है मैप सेक्शन, तो आप हमारी वीडियोस को चेक कर सकते हैं। और एक दिन इन्वेस्ट करें, प्लस साथ में यहाँ पर प्लेसेस इन न्यूज़ को जरूर कवर करें। इसमें मैप सेक्शन में नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, आप हमारी जो है वो वीडियोस चेक कर सकते हैं। क्विक रिवीजन पर ही फोकस करें, साथ में ट्रिक्स बेस्ड, ट्रिक बेस्ड अगर आप पढ़ सकते हैं, लाइक अभी यूपीएससी में भी नॉर्थ सी से रिगार्डिंग क्वेश्चन आया था, उसकी भी हमने एक ट्रिक बनाई थी और डायरेक्ट वहां से वो सॉल्व हो जा रहा था। रिवर्स की अगर हम बात करें तो Ganga river system, east to west और west to west to east, इस तरह से क्वेश्चन बनता है, तो उसके रिगार्डिंग भी ट्रिक बनाई है, वो भी हमने कवर कर दिया, तो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर फोकस करें कि जल्दी से जल्दी आप पूरे मैप को कवर करें, प्लस दो या तीन बार जो है वो पूरा वर्ल्ड का मैप भी बना लें, ताकि हमारे माइंड में जो है वो बाउंड्रीज जो है वो रहे कंट्रीज की। उसके बाद जो थर्ड सब्जेक्ट है वो है modern history, art and culture. यहाँ पर जो है वो एक दिन से ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें। इसमें भी आर्ट एंड कल्चर का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़े, like Jainism, Buddhism, Indus valley civilization, या फिर अगर हम बात करें वैदिक कल्चर, बेसिक पढ़े ताकि अगर क्वेश्चन आता है तो वो क्लियर हो जाए। और मॉडर्न History को जितना पढ़ते हैं उतना कम ही होता है और हर बार क्वेश्चन फिर भी नए ही होते हैं, तो इसलिए मॉडर्न History पर ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट ना करें। फिर भी यहाँ पर पढ़ना हुआ अगर तो 1940 से लेकर 1960 तक की जो History है हमारी उसको जरूर कवर कर ले, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो रिपीटली बनते हैं। उसके बाद इंडियन इकॉनमी, यहाँ पर इकॉनमी को बेसिक पढ़े, सिर्फ ज़्यादा इकॉनमी के लिए नहीं इतना फोकस करें, बेसिक इकोनॉमी पढ़े और प्लस साथ में यहाँ पर सर्वे बजट, प्लस जो टर्म्स है इकोनॉमिक्स की term like monetary policy, fiscal policy और बैंक रेट, जो बैंक रेट, जो repo rate, reverse repo rate, जितने भी टूल्स होते हैं जिससे जो है वो इन्फ्लेशन को मेजर किया जा, जा, जाता है, अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड हो गया, फाइव ईयर प्लान को यहाँ पर बिल्कुल इग्नोर ना करें। फाइव ईयर प्लान जो है वो यहाँ पर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फाइव ईयर प्लान्स जो है वो क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। एक क्वेश्चन आता ही है तो 1951 से लेकर जो है वो 2012 तक के जितने भी फाइव ईयर प्लान है उनको पढ़े और उन फाइव ईयर प्लान में क्या क्या इंपॉर्टेंट है उसको भी देखें। इसके रिगार्डिंग पीडीएफ आपको डेली फैक्ट में मिल जाएगी, ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, जिसमें फाइव ईयर प्लान तीन पेजेस में कवर किए गए हैं। बेसिक साइंस या हम इसको कह सकते हैं जनरल साइंस और साइंस एंड टेक। एक दिन इसमें इन्वेस्ट करें, बेसिक जरूर पढ़े, क्योंकि एच में यहाँ पर जो है वो क्वेश्चन आते ही हैं। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फैक्ट बेस्ड ही इसको पढ़े, एक दिन इन्वेस्ट करें। जितने भी एक्ट हैं उसके रिगार्डिंग एक वीडियो जो है वो हम बना देंगे, बना रहे हैं, और साथ में ही जो आपका पीडीएफ है वो हमारे डेली फैक्ट चैनल पर अपलोड कर दी जाएगी। वहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लास्ट पेपर्स उठाकर भी देखोगे तो वाटर एक्ट का पूछ रखा है, मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन आते हैं, तो ये एनवायरनमेंट को यहाँ पर जो है वो जितने भी एक्ट्स हैं उनको प्रीलिम्स के लिए पढ़े। देन उसके बाद एच पी जी के अगर हम बात करें तो दो दिन इन्वेस्ट कर सकते हैं। एच पी जी के आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पढ़ी होती है, तो यहाँ पर अगर आप दो दिन इन्वेस्ट करते हैं रिवीजन भी हम साथ में कर सकते हैं। उसके बाद टीचिंग्स ऑफ महात्मा गांधी एक दिन इसमें भी इन्वेस्ट किया जा सकता है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं फाइव टू सिक्स। तो गांधी जी वैसे तो मॉडर्न हिस्ट्री के साथ कवर हो जाते हैं, लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा से थोड़े बहुत फैक्ट्स जो है वो उनके पढ़े जा सकते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट हमें याद रखना है और इन टेन डेज में रेगुलरली फॉलो करना है, तो सबसे पहले सी सेट। अब सी सेट के लिए भी एक टाइम सेट करें कि हमें दो से चार जिस टाइम पे एग्जाम होना होता है उसी टाइम पे सी सेट को प्रिपेयर करें last ten days में, ताकि हमारा माइंड सेट जो है वो बिल्कुल उसी तरह से काम करे कि हम दो से चार के बीच में ही कॉम्प्रिहेंशन को सॉल्व कर रहे हैं, तो हमारे माइंड को वैसी आदत पड़ जाए। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, दो से चार सी सेट रोज पढ़े। प्लस साथ में दो घंटे Current affairs को जरूर रिवाइज करें, मतलब Current affairs हमारे जो लास्ट वन ईयर के Current affairs जो है वो उन्हें जरूर पढ़े यहाँ पे और रिवाइज करें। जो आपने Current affairs अभी तक पढ़ा है उसको नया कोई Current affairs ना पढ़े। साथ में एक घंटा अगर हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, एक या आधा घंटा इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो उनको एनालाइज जरूर करना है। फॉर एग्जांपल एक अगर आप इंडियन पॉलिटी पढ़ रहे हो तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पहले, ये वर्क हम पहले कर चुके होते हैं, लेकिन हमें इनको साथ में भी रखना है अभी माइंड में, ताकि हमारे माइंड से जो है वो क्वेश्चन जो है वो अलग ना हो एक तरह से। तो ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा। आई होप ये इनिशिएटिव जो है वो हमारा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Please support, share and subscribe Daily Fact. Thank you for today.